अब हम बात करते हैं question number 716 यह example number 7.16 यानि कि 16 number का question है अब यहाँ पे question बेता है आप body screen पे तो आपको दीखे गाई है आप इससे देखे लिखा है कि 3 bodies a ring बोलना है कि इसमें एक ring है ठीक है उसके माद बोल रहा है कि a solid cylinder यह दूसरा है solid cylinder यह दिया है आगे देखिए and a solid sphere फिर बोल रहा है solid sphere यह बोल रहा है ठीक है आगे roll down the same inclined plane same inclined plane without slipping they start from rest the radii of the bodies are identical which of the bodies reaches the ground with maximum velocity बोल रहा है कि इन में से कौन सी body ground पे maximum velocity से आएगे ठीक है इस body को हम revolve करते हैं मतलब यह आएगी roll करते हुए नीचे की तरफ आएगी तो बोल रहा है कि यह body k square by r square के बराबर होता है ठीक है height यह होती है theta तो आपने देखी लिया k square by r square यहाँ पे हम सभी का mass मान लेते हैं m और radius ले लेते हैं r ठीक है यहाँ पे जो k है वो k है radius of gyration k है radius of gyration यह दिया है ठीक है अब समझिये आगे इसमें इसमें हमसे बोल रहा है कि v की value बताइए v कौन ज़ादा होगा तो देखी हम बात कर रहे हैं यहाँ पे 2gh और 1 यह constant होगा मतलब सारी की सारी dependency चली जाएगी k square by r square के उपर ठीक है अब समझिये आपे अगर हम ring की बात करें तो k square by r square के value ring के लिए 1 होती है ring के लिए 1 होती है अगर हम k square by r square की बात कर रहे हैं solid cylinder के लिए तो देखें solid cylinder जो होता है वो एक disc की तरफ behave करता है ठीक है मतलब इसका जो behavior होता है वो disc like होता है और यह disc का होता है मतलब इसका k square by r square होता है half ठीक है उसी तरीके से k square by r square के हम बात कर रहे हैं solid sphere के लिए तो जो solid sphere होता है solid sphere का होता है 2 by 5 यह होता है ठीक है तो यह तो पता हो गया हमें अब यही value हमें बारी बारी से put करनी है तो हम लिखेंगे v किसके लिए पहले लिखेंगे ring के लिए ठीक है is it first root में 2gh upon 1 plus ring के लिए k square by r square की value होती है तो यहाँ पर 2gh यह देखिए यह 2 2 से 2 cancel हो गया तो यहाँ पर देखिए बचा क्या बचा यहाँ पर root में gh के बराबर क्योंकि 1 plus 1 क्या आ गया 2 2 से 2 cancel gh के बराबर आ गया फिर अब हम बात करेंगे v solid cylinder के लिए ठीक है solid cylinder के लिए root में लिखेंगे 2gh upon 1 plus solid cylinder के लिए k square by r square के value होती है 1 by 2 तो देखिए 2 बचा 2, 2 1 3 ठीक है तो यहाँ से हम देखिए 2gh upon यह आ जाएगा 3 by 2 ठीक है यह आगा यह उपर चला जाएगा जब उपर चला जाएगा तो हम बोलेंगे solid cylinder के लिए आ जाएगा root में 4gh by 3 के बराबर ठीक है अब समझिए यहाँ पर हम बात कर रहे है कि velocity solid sphere के लिए solid sphere के लिए आ जाएगा root में 2gh upon 1 plus 2 by 5 क्योंकि k square by r square के value होती है 2 by 5 के बराबर ठीक है अब देखिए 5 उन्जा 5 to 7 7 तो यह आ जाएगा 2gh upon 7 by 5 तो 5 उपर चला जाएगा तो solid cylinder के लिए आ जाए जाएगा 55 to 10 तो 10 g h upon आएगा 7 के बराबर ठीक है हमसे पूछ रहे है किसकी value जादा होगी तो हम बात करेंगे देखिए यहां पर देख लेंगे वी अपन सबसे पहले देखते हैं किसकी जादा है तो यह 10 by 7 और 10 by 7 का मतलब अंदर अंदर ही देख लें तो 7 बन्जा 7 यह हो जाएगा ठीक है बचा 3 और 3 का मतलब 7 फूर्जा 28 तो 1.4 1.4 g h यह रूट में यह आ गया इसकी बात करें अपन तो यह 3 बन्जा 3 तो 1 बचा यहां पर 1 तो 339, 339 g h यह बच गया यहां की अगर बात करें तो यह 1 है यह 1 है तो यहां पर 1 यहां पर आपका 1.33 यहां पर 1.4 है यानि की जो velocity होगी solid spare की सबसे जाधा होगी उसके बाद आएगा solid cylinder की तो solid cylinder का उसके बाद और ring की जो velocity होगी वो सबसे कम होगी ठीक है तो यही इनका order होगा तो यह तो आपको समझमा गया किस तरीके से question solve हुआ है ठीक है तो इसमें हम क्या बोलेंगे कि solid spare की velocity सबसे जाधा उसके बाद solid cylinder की उसके बाद ring की होगी ठीक है